17 अक्टूबर को स्मिटा पाटिल की 64 मी बर्थ इनिवर्सरी है। इस मौके पर उनके बेटे प्रतीक बबर ने देनिक भासकर से अपनी मा से जुड़ी बातें साजहा की। गवर तलब है कि प्रतीक को जन्म देने के कुछ दिनों बाद ही वेह गुजर गई थी। प्रतीक कहत जाना इंडियन सिनिमा के लिए बहुत बड़ा लॉस रहा। घुमने के लिए चुराई थी नाना की जीप। प्रतीक बताते हैं मा के बारे में तो किसे कहानिया ही सुनी है। फिल्मे और उनके इंटरव्यूद्स की क्लिक्पिंग देखकर उनके बारे में एक इमेज बना पाया ही। उनकी हर चीज सीखने लायक है। उनकी हर बात इमोशनल थी। मैं शायद जाहिर ना कर पाऊं। ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें दुखी करती हैं। उनके बारे में धीर सारे ऐसे पहलू हैं जो काफी खुशी देते हैं। दिल और चेहरे में मुझ कुराहट ला बकॉल प्रतिकवे बड़ी एडवेचेरस भी थी। वह सबसुन बड़ा अच्छा महसूस होता रहा है। उनके बारे में हर लटपज मेरे लिए बड़ा कीमती है। वैसे तो मुझे उनकी सारी फिल्में पसंद हैं। पर शक्ती, नमक हलाल मुझे खासी पसंद हैं। मैं उ जरा सिमिलर तो लगूँगा ही। काश यह हो पाता कि मैं लड़की बनकर पैदा होता तो मा की किसी फिल्म के रीमेक में उनका किरदार प्ले करता। बहुत बार लगता है कि काश मा की गोद में सिर रख अपने जज़बात शेयर कर पाता। जब नाना नानी गुजरे थे त हम सब गमजदा ही हों। ओर रॉल बड़ा ही पॉजी डिवार्ट स्पेशल दिन होता है या। हम सब परिवार के लोग इकठा होते हैं। सेलिब्रेशन तो नहीं करते, बस डिनर कर लेते हैं। मा के इस जन्म दिन पर तो मैं पूने में शूट ही कर रहा हूं। मौसी भी ब